हेए अब्रेबन विल्कम बैक तो मैं न्यू वीडियो मैंने स्व्रवब एन पर तेड़े गुजियो आज का रास भी बड़ा अशांदार है पिस आइस यह हमारी आइस और आज ही हमारे नए स्पांसर है जो है रस्ना रस्ना यह एक पैकेट दो पैके आते हैं अगर आप डब दो लोग के लिए रस्ना बन सकता है तो हमारे इंग्रीडियंट्स है यह सब यह हमारा बॉटर पानी यह है शकर शुकर और यह हमारा रस्ना सबसे पहले आप जो भी पतीले में या बतन में बना रहे हैं उसमें हमारे पानी बॉटर को इस तरीके से ढाल दें आ तो यहां पहुंगा पानी फो डाल गया है कि बचते हूँ पुरा पानी इसमें में डाल लिया है फिर हम लालेंगे रस्ना तो dibकोर सबसस्ती के पैक्ट्स हां। तो अब जो हमारा अब लोग लग रहा होगा जो हमारा इंग्रेडियंट है ठाइड इंग्रेडियंट जो है शुगर पहले क्यों नहीं डाले हम क्योंकि शुगर हो जाता है घुल जाता है पानी में पिर रस्ना का टेस्ट जादी खटा खटा लगे कि यह है औरेंज फ्लीवर अब यह देखो यह हमारा खोल चुका है रस्ना अब हम इसके उपर डालेंगे इसके अंदर डालेंगे मतलब इसके अंदर प्लाकेट अंदर कर चले किया तो कोई बात नहीं पानी यह देखो अरेंज और दिख रहा होगा अब हम यह सब को भी कुलेंगे को भी हम डाल रहे हैं पताव पत चलो तर रस्ना को भी हम चक लेते हैं कि तो रस्ना में अब बहुत अब बाड़ा अच्छा लग रहा है हुआ खटा खटा आज़ा है कि तो काट खटा है मेरा टेंग ऊच्छी के औरेंज तो अब हम इसको स्पून से मिक्स करेंगे तो अब हम इसमें इस तरीके से मिक्स करेंगे अब मिक्स करने के बात हम लोग यह चीज़ पहले हम लोग देखेंगे कि इसके अंदर कोई लांप्स ना रहे है कि अगर लंप्स रह जाएगा तो वह प्राब्लम्स हो सकता है मतलब आपका यह देखो लंप्स मतलब अगर आपको नहीं बता तो आपको दिखा लेते हूं देखो यह थोड़ा सा इसको बोलते लांप्स यह हो जाता है अगर यह अच्छे तो फेट जाए तो इसका टेस्ट और अच्छा है तो हम लोग शुगा यानि शक्का पड़ा सकते हैं तो यह मैंने लिया है दो से धाई चमच शक्का अब हम इसको डाल देंगे इसमें तो पूरा पहले तो मैं दो तीन चमच कहले में डाल दे जहीं हो मैं धाई चमच डाला था वेर जब ना इसमें आ जाता ना कप में वह थोड़ा ज्यादा लगता तो हम अच्स करते हैं अब हम इसे टेस्ट करेंगे नाइस फिर हम आइस ट्रे ले लेंगे फिर इसमें भर देंगे यह इस तरीके से दिखे का अच्छा दिक रहा है ना यह रसना है अब आपको यह वीडियो अच्छा लगता तो मेरे चनल को लाइक तो आपको यह वीडियो अच्छा लगता तो मेरे चैनल को लाइक